Hello everyone, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी, क्रीमी, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही यम्मी सा डिज़र्ट, जिसे बनाना बहुत आसान है। आप इसे सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। एकदम rasmalai जैसा टेस्ट आता है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। आप इसे अपने गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं या फिर घर में भी बनाकर ऐसे खा सकते हैं। चलिए फटाफट से टेस्टी सी recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें हम डालेंगे दो कप दूध। दूध में हम उबाल आने देते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा कप यानी कि आधे कप से थोड़ा सा कम जो है वो दूध यहाँ पर और ले लिया है। और इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम ऐड करेंगे कस्टर्ड पाउडर। तो दो चम्मच हम इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर वनीला फ्लेवर का लिया है, आप जो चाहें वो ले सकते हैं, लेकिन वनीला फ्लेवर से बहुत ही टेस्टी डिज़र्ट बनकर तैयार होता है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही यहाँ पर हमारा जो मिल्क यानी कि दूध है उसमें भी उबाल आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो दूध में अब हम ऐड कर देंगे शक्कर। मिठास के लिए हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पाँच से छः चम्मच इसमें चीनी ऐड की है, आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। और साथ ही एक चौथाई चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे इलायची का पाउडर, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है ये हमारे डिज़र्ट में। और अब हमने यहाँ पर जो एक घोल बना कर रखा था ना वनीला फ्लेवर का, दूध में मिक्स करके, इसको भी हम अच्छे से इस तरह चम्मच से चला लेंगे और धीरे धीरे से इस तरह से हम इसमें सारा जो हमारा घोल है उसे डाल देंगे और इसे चलाते रहेंगे, जिससे कि इसमें कोई लम्स या गुठलियाँ वगैरह ना रहें। तो अच्छे से हम इसे चला लेंगे। गैस का फ्लेम हमने लो कर दिया है और इसे हम हल्का और थिक होने तक पकाएंगे, ज़्यादा थिक नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद जो है वो और थिक हो जाता है। और साथ ही यहाँ पर हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। इनको मैंने अच्छे से चॉप करके रखा हुआ है। तो काजू और बादाम को मैंने चॉप कर लिया था, इसको हम इसमें डाल देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, वरना इसके बिना भी डिज़र्ट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए हम इसे और पका लेंगे लो फ्लेम पर। और उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा कर लेंगे रूम टेम्परेचर पे। और उसके बाद हम इसे रख देंगे थोड़ी देर के लिए फ्रीज में, जिससे कि इसका जो स्वाद है, जो टेस्ट है ना, वो और भी बढ़ जाएगा। तो चलिए तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जो है ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने छः ब्रेड लिए हैं, आप देख सकते हैं छः ब्रेड मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। और अब हम क्या करेंगे, एक ब्रेड को इस तरह से ले लेंगे और नाइफ़ की मदद से इसके जो कॉर्नर्स हैं ना, जो हार्ड होते हैं, इसको हम इस तरह से कट करके निकाल देंगे। तो चारों तरफ से हमें अच्छे से सारे कॉर्नर्स को कट कर लेना है और इसी तरह से हम सारे ब्रेड को कट कर कर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस, हमारे सारे ब्रेड के जो कॉर्नर्स हैं उनको कट करके हमने निकाल दिया है। और ये जो कॉर्नर्स हैं ना, इनको हमें फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। हम क्या करेंगे, इसको मिक्सी में डालकर ग्राइंड कर लेंगे और ब्रेड क्रम्स बनाकर तैयार कर लेंगे, जो कि हमारी काफ़ी सारी रेसिपीज़ में यूज़ होता है। तो हम क्या करेंगे, इसका भी यूज़ करेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर एक कटोरी ले ली है और इसमें हम डाल देंगे फ्रेश क्रीम। ये हमारे घर की जो मलाई होती है ना दूध के ऊपर, वो वाली मलाई है। एकदम फ्रेश मलाई लेनी है आपको, रखी हुई मलाई नहीं लेंगे वरना उसका टेस्ट जो है वो चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर तीन चम्मच हमने मलाई ले ली है और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे शुगर यानी कि चीनी। तो यहाँ पर मैंने पिसी हुई चीनी ली है और दो चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे।
तो चीनी को ऐड करने के बाद हमने यहाँ पर ले लिया है एक चम्मच पिसा हुआ काजू तो वो काजू भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमारी जो फीलिंग है वो भी बनकर तैयार हो चुकी है, इसे हम रख देते हैं साइड में। और अब हम क्या करेंगे, इस तरह से एक ब्रेड लेंगे और ब्रेड के ऊपर हम, हमने जो मलाई की फीलिंग बनाई है ना उसको अच्छे से स्प्रेड करेंगे। अच्छे से हमें इसके ऊपर लगाना है इस तरीके से, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं दिखानी है, बहुत ही अच्छे से हम इसे लगाएंगे। और उसके ऊपर से हम दूसरा ब्रेड लेंगे और इस तरीके से लगा लेंगे। तो हमारा एक ब्रेड तैयार है। इसी तरीके से हम सारे ब्रेड को बनाकर तैयार कर लेंगे। और ब्रेड हमारे जो हैं वो तैयार हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरह से नाइफ़ की मदद से इसे कट कर लेंगे। आप अपनी मनचाही शेप में इसे कट कर सकते हैं, जैसा भी आप इसे बनाना चाहते हो, लेकिन मैंने इसे इस तरीके से इसे कट किया है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया से एकदम सैंडविच की तरह हमने इसे कट कर लिया है। और इसी तरीके से हमने सारे ब्रेड को कट कर लेना है। तो यहाँ सारे ब्रेड हमारे कट हो चुके हैं और मैंने इसे एक ट्रे में लगा दिया है इस तरीके से। और ये जो बच गया था ना वो मैंने दूसरे प्लेट में इसे लगा दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो कस्टर्ड है वो भी बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसको फ्रिज में रख दिया था थोड़ी देर के लिए, पहले रूम टेम्परेचर पर रखा था, उसके बाद फ्रिज में रखकर इसे ठंडा कर लिया है। ठंडा ठंडा बहुत ही बढ़िया लगता है, इसे ठंडा करके सर्व करें इस तरीके से। तो अब हम क्या करेंगे, ट्रे में हमने जो ब्रेड लगाए हैं ना उसके ऊपर हम कस्टर्ड को डाल देंगे। यकीन मानिए गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये खाने में, बहुत ही मज़े का बनता है। और रमज़ान आ रहे हैं, रमज़ानों में आप इसे बनाकर खाइए, सबको खिलाइए, इफ्तार के वक्त आप इसे बनाइए। बहुत ही मज़े की और बहुत ही टेस्टी डिश है और इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ 10 मिनट लगते हैं इसे बनाने में और इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। तो इस तरीके से हम सारे ब्रेड को कवर करते हुए कस्टर्ड इस पर डाल देंगे। अब हमें क्या करना है, अब हम इसे करेंगे ऊपर से गार्निश। तो गार्निश के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं थोड़े से कटे हुए बादाम। इस तरीके से कटे हुए बादाम से हम इसे गार्निश कर लेंगे। आप अपनी मन चाहे ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, जो भी आप इस पे लगाना चाहते हो।
तो
साथ ही हमने यहाँ पर रेड कलर की जो टूटी फ्रूटी होती है ना वो भी यहाँ पर इस तरीके से इस पे लगा दी है। माशाल्लाह बहुत ही दिखने में टेम्पटिंग लग रही है। आप इसे बनाकर अपने घर में एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और घर में सबको खिलाइएगा, सबको बहुत ही पसंद आएगी और आपकी बहुत सारी तारीफ़ें होंगी। तो गाइज़ अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप मेरी आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। तो गाइज़ हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।